So good morning students, कैसे हैं आप सब लोग? I hope you all are good at home. So हमारा क्लास फिफ्थ का फर्स्ट यूनिट है, जो Environment सब्जेक्ट का हमारा जो फर्स्ट यूनिट है, हू विल डू दिस, जिसमें हमने सब देखे थे कि हमारे Environment को क्या-क्या हार्मफुल है, क्या-क्या Environment को बेनिफिट होता है, किन-किन Activities से बेनिफिट्स होता है और ऐसी कौन सी Activities हैं जिनसे हमारे Environment को नुकसान होता है। जो हमने लास्ट लेक्चर था उसमें मैंने आपको Homework भी दिया था, जिसमें हमने लास्ट में देखा था कि नाइन पिक्चर हैं, जिसमें तीन से दो से तीन ही ऐसी पिक्चर थी कि जिसकी वजह से Environment को प्रॉब्लम नहीं होती थी, उसको कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं होती थी। देन उसके बाद जो बाकी जो पिक्चर्स थी, जैसे कार की स्मोक वाला जो धुएँ वाला फोटो था, देन वो जो अंकल थे वो पेड़ काट रहे थे, देन जो पॉन्ड में बफेलो को बात करा रहे हैं, जो पानी को पानी का ऐसे ही बगाड़ कर रहे हैं, ऐसे सब हमने पिक्चर देखे थे लास्ट लेक्चर में। मैंने आपको Homework में भी वो दिया था। देन अब जो हमारी <clears throat> नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, what you do <clears throat> what you do do out of this activities, why and note down. अब हमको यहाँ पे इन्होंने एक कोष्टक दिया है, मतलब बॉक्स दिया है, जिसमें फर्स्ट है what you <clears throat> what do you do, मतलब आप क्या करेंगे, what do you do not do, मतलब आप क्या नहीं करेंगे, एंड देन लास्ट है वाई। तो मैं आपको यहाँ पे एक से दो एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे फर्स्ट है व्हाट डू यू डू, मतलब आप क्या करेंगे। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, I I I throw garbage in the dustbin, मतलब कि मैं जो गार्बेज है वो डस्टबिन में फेंकूंगा, उसमें ही रखूँ, सॉरी <clears throat> मतलब उसी में ही फेंकूंगा जो कचरा होता है। I throw garbage in the dustbin. तो फर्स्ट यहाँ पे आप ऐसे लिख सकते हैं, I throw garbage in the dustbin. Then second है, सेकंड मतलब फर्स्ट यहाँ पे और जो सेकंड यहाँ पे, व्हाट वो सेकंड यहाँ पे what you do not do, मतलब आप क्या नहीं करेंगे। मैं आपको जैसे यहाँ पे समझाया ना कि I throw garbage in the dustbin, तो अब यहाँ पे ऐसा आएगा कि I do not I do not throw garbage in the open, मतलब मैं जो कचरा है वो खुले में नहीं फेंकूंगा। इसमें इन्होंने क्या कहा, what do you do not do, तो हमने यहाँ पे लिखा कि I throw garbage in the dustbin. तो अब यहाँ पे ऐसा आएगा कि I do not throw garbage in the dustbin, मैं जो कचरा है वो <clears throat> Sorry I do not throw garbage in the open, मैं कचरा है वो खुले में नहीं फेंकूँगा। अब यहाँ पे है लास्ट में वाई। पहले हमने यहाँ पे देखा कि मैं कचरा है, जैसे कचरा हम डस्टबिन में फेंकेंगे, देन आप यहाँ पे कचरा है वो डस्टबिन में क्यों फेंकेंगे, क्योंकि <clears throat> सॉरी उसमें वो कचरा डस्टबिन में इसलिए नहीं फेंकूँगा कि वो ओपन में हम ना फेंके, उसको हम डस्टबिन में ही रखें। मतलब I do not throw garbage in the dustbin, sorry I do not throw garbage in the open, मतलब मैं जो कचरा है वो खुले में नहीं फेंकूँगा। अब लास्ट है जो वाई, मतलब क्यों, by throwing garbage in the open I spray spread filth, मतलब कि जो लास्ट है वाई में by throwing garbage in the open I spread filth, मतलब अगर मैं जो कचरा है वो खुले में फेंकूँगा तो गंदगी फैलेगी। जैसे हमने देखा था ना कि जो कचरा हम वहाँ वहाँ जहाँ वहाँ फेंकते हैं तो गंदगी होती है, डिजीज़ होते हैं, इसी तरह। तो मैंने आपको एक एग्जांपल जो समझाया, फर्स्ट यहाँ पे आपको ऐसे लिखना है, I throw I throw garbage in the dustbin, what do you do में, then what do you do what you do not do, मतलब आप what what you do not do मतलब आप क्या नहीं करेंगे। I do not throw garbage in the garbage in the open, पहले हमने यहाँ देखा आप क्या करेंगे, मतलब आप कचरा है वो डस्टबिन में डालेंगे कि आप क्या नहीं करेंगे, कि आप जो कचरा है वो ओपन में नहीं फेंकेंगे। देन वाई, क्योंकि by throwing garbage in the open I spread filth, मतलब मैं अगर जो कचरा है वो ओपन में फेंकूँगा, मतलब खुले में हम फेंकेंगे तो बीमारियाँ होंगी, गंदगी होगी। ऐसे ही सेकंड एक एग्जांपल मैं आपको ट्री वाला देता हूँ। तो यहाँ पे सेकंड आप ऐसे लिख सकते हैं, I grow tree, what do you what do you do में आप लिख सकते हैं I grow trees. Then second में what you do not do, I do not cut trees. आप यहाँ पे फर्स्ट में ऐसे लिखते हैं कि मैं जो ट्रीज होते हैं उनको बिल्ड करूँगा, और दूसरा है जो आप क्या नहीं करेंगे, मैं ट्रीज को कट नहीं करूँगा, I do not cut trees second. Then last है why, by cutting trees I damage the environment. अगर हम वाई में ऐसा आंसर आएगा कि by cutting trees I damage the environment, अगर हम जो पेड़ पौधे हैं उनको काटेंगे, उनको बिल्ड नहीं करेंगे तो हम एनवायरनमेंट को हार्मफुल इफेक्ट देंगे। तो आपको जैसे मैंने फर्स्ट जो गार्बेज वाला समझाया कि गार्बेज हम first what do you do में आप ऐसे लिखेंगे गार्बेज डस्टबिन में फेंकेंगे, डू नॉट में आप ऐसे लिखेंगे कि मैं ओपन में नहीं फेंकूँगा, देन लास्ट में आप लिखेंगे कि गार्बेज ओपन में फेंकने से बीमारियाँ होती है, गंदगी होती है। Then second में आप ट्री वाला भी लिख सकते हैं और उसके do not में आप लिखेंगे I do not cut trees. Then last में कि by cutting trees I damage the environment. तो मैंने आपको दो एग्जाम्पल समझाए, तो आप ऐसे दूसरे दो एग्जाम्पल लिखेंगे जो आपका फर्स्ट Homework है। सो <clears throat> तो मैंने आपको कैसे जो डस्टबिन वाला समझाया, इसी तरह आप दूसरे भी ऐसे लिख सकते हैं, या फिर मैंने आपको डस्टबिन और ट्री वाला समझाया तो वो भी आप लिख सकते हैं। और इसमें कोई डाउट हो तो मुझे कांटेक्ट करना। सो आपको वन टू थ्री लिखने हैं। यहाँ पे मैंने दो समझाए और एक आपको आपकी तरह ऐड करना है, तो आपको थ्री लिखने हैं। मैंने जो दो समझाए वो भी आप लिखेंगे, लिखने हो तो वो भी आप लिख सकते हैं, या फिर आपको कोई ऐसा आइडिया, मतलब आपको कोई ऐसा समझ में आ रहा है या आपकी तो आपकी ओर से कोई आपको समझ में आया हो तो दूसरे दो वो लिखें। अब सेकंड है what other duties should be obeyed to preserve environment, मतलब पर्यावरण के संरक्षण के लिए, जो Environment के संरक्षण के लिए ऐसी दूसरे कौन से कर्तव्य हैं जिनका हमको पालन करना चाहिए। ओबेड का मतलब होता है कर्तव्य, जो कर्तव्य का पालन करना चाहिए। तो हमने फर्स्ट ही देखा था कि never spit here and there, never throw dirty water in the water, never never difference defecated in the open. जो क-, जो कचरा होता है, जो ख़राब कचरा होता है वो कभी ओपन में नहीं फेंकना चाहिए। Never play music at high volume. ये सब हमारी अदर्स ड्यूटीज़ हैं। तो आपको ये मैं Homework में भी देना चाहूँगा और जो एक Activities है वो भी आपको करनी होगी। सो फोर से फाइव ऐसी सेंटेंस आपको लिखने हैं, जो यहाँ पे फर्स्ट Homework है वो तो आप समझ गए। Then second मैंने आपको ड्यूटीज़ वाला समझाया कि never spit here and there, ऐसे जो हमारे कर्तव्य हैं कि ट्रीज को हमको बिल्ड करना चाहिए, never cut tree, never throw never throw garbage anywhere, only dustbin. तो आपको ये सब जो हमारी ड्यूटीज़ हैं उन सब के बारे में आपको लिखना है। मतलब फोर से फाइव सेंटेंस ऐसे आपको लिखने हैं। Then अब जो आपकी Activities है उसमें आपको जो फर्स्ट है कि आपको फर्स्ट आपका पूरा सर, पूरा नेम बोलना है, पहले सर नेम, फिर आपका नाम, फिर आपके फादर का नाम, फिर आपको ऐसे बोलना है कि आप स्कूल में पढ़ते हैं, हमारी पूरी स्कूल, मतलब आपको हमारी स्कूल का नाम लेना है, फिर आपको बोलना है कि मैं इस स्टैंडर्ड में हूँ। Then जो हमारी ड्यूटीज़ हैं कि आप ऐसे बोल सकते हैं कि जो हमारे Environment को, जो हमारे Environment को बचा सकते हैं या हमारे Environment के लिए एक बेनिफिट ड्यूटी, बेनिफिशियल जो ड्यूटीज़ हैं जिसकी वजह से हमारे Environment को फ़ायदा होता है, वो ड्यूटीज़, वो जो हमारी Activities हैं उनके बारे में मैं आपको आज बताने वाला हूँ या बताने वाली हूँ। तो आपको ऐसे जो आपने लिखा है वो आप जो देखे बिना बोले, मतलब देख के नहीं, पहले आप एक दो बार रीड कर लीजिए, फिर बिना देखे वो आपको बोलना है और ऐसा वीडियो बना के मुझे भेजना है आपको मेरे WhatsApp Number पे। तो ये आपकी Activities है। एक बार मैं और <clears throat> एक बार आप, आपको मैं समझा देता हूँ कि फर्स्ट आपको आपका पूरा नाम बोलना है, फिर आपको हमारी स्कूल का नाम बोलना है, देन आपको जो हमारी, आपको ऐसे बोलना है कि मैं आपको आज जो हमारे Environment को जो बेनिफिशियल, जो जिसकी वजह से हमारे Environment पे पॉजिटिव इफेक्ट होता है, उस ऐसी ड्यूटीज़ के बारे में बताने वाला हूँ या बताने वाली हूँ। सो आपको जो 4 से 5 जो आपने सेंटेंस लिखे हैं वो आप एक बार रीड कर लीजिए, 2 से 3 बार, फिर उसको देखे बिना बोलिए। सो आप ये ऐसा वीडियो बना के मेरे WhatsApp Number पे सेंड कीजिए। सो आपके घर पे आपके ब्रदर या सिस्टर या मदर हो तो उनकी हेल्प से ये वीडियो बनाइए। सो आपको देख के नहीं, आ, <clears throat> देख के नहीं बोलना है, आपको रीड करना है फिर बोलना है। सो आपको इसमें Activities में कोई कंफ्यूजन हो तो मेरा कांटेक्ट करना, और जो आपका Homework है वो एक बार और, और मैं आपको समझा देता हूँ। जो मैंने व्हाट डू यू डू वाला समझाया, what do you <clears throat> what sorry what you do not do and why वाला जो हमने यहाँ पे कोष्टक देखा, वहाँ पे आपको 3 ऐसे लिखने हैं। देन जहाँ पे जो हमारे Environment के जो हम कर्तव्य हैं वो आपको लिखने हैं, 4 से 5 सेंटेंस। और जो मैंने आपको Activities बताई वीडियो वाली, वो आपकी, वो आप प्रिपेयर करें, पहले प्रिपेयर कर लीजिए, फिर आप वीडियो ऐसा बनाएँ, देन मेरे WhatsApp Number पे सेंड कीजिए। और लास्ट में <clears throat> ये जो हमारा न्यू चैप्टर है ऑल टुगेदर, हम सब साथ हैं, ऐसा एक चैप्टर है हमारा। तो ये आपको सिर्फ रीड करना है, ये आपको लिखना नहीं है, सिर्फ आपको ये यहाँ पे रीड है और यहाँ पे जो स्टोरी है वो आपको सिर्फ रीड करना है। देन जब हमारा नेक्स्ट वेनसडे को जब लेक्चर आएगा तब हम इसके बारे में पढ़ेंगे। सो आपको मैंने जो फर्स्ट ये फर्स्ट कॉल फर्स्ट कॉलम वाला Homework दिया, देन सेकंड जो 4 से 5 सेंटेंस और उसका वीडियो बना के मुझे भेजिए। तो ये भी आपको लिखना है, पहले आप लिख लीजिए ये दोनों, देन वीडियो बनाए और मेरे WhatsApp Number पे सेंड कीजिए। और स्टूडेंट्स और एक बा-, और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, अभी जो हमारा बारिश का मौसम है, सो आप घर पे ही रहिए और घर पे आप आराम से स्लोली स्लोली चलिए। घर पे पानी वानी टाइल्स पे आप गिर न जाए, वो आप थोड़ा संभल के चलिए चलिए। और भीने हाथों से या कहीं भी जो स्विच होते हैं उनमें स्लीपर के बिना, स्लीपर के बिना उनको टच मत कीजिए। बिना हाथों से कभी भी हमारे जो स्विच होते हैं उनको टच मत करना, जिससे शॉर्ट भी जो करंट होता है वो भी हमको लग सकता है। सो इसके लिए थोड़ा मैं आपको केयरफुल कर रहा हूँ। सो ये आज का हमारा जो फर्स्ट यूनिट है वो कंप्लीट होता है। सो अब जब आप नेक्स्ट लेक्चर में आओगे तो हम हमारा जो सेकंड यूनिट है वो पढ़ेंगे। सो आपको मैंने समझा दिया है जो आपका Homework है और आपकी जो वीडियो वाली Activities है। सो घर पे रहिए, stay home, stay safe, thank you, take care, bye bye childrens, thank you.